Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel STUDY PLUS में। और आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ यहाँ पर उत्तराखंड प्रीवियस एग्जाम पेपर सीरीज में आज नया पेपर जो है हमारा VPDO 2018, यानी कि इससे पहले मैंने ग्राम विकास अधिकारी, अ, जो पेपर था 2016 जो कैंसिल हो गया था, यह पेपर उसी की जगह कराया गया था सन 2018 में कैंसिल होने के बाद। ठीक है, तो इस पेपर में अलग-अलग ज़िले के अलग-अलग मेरिट बनी थी। ठीक है ना, तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, पहली बार इस चैनल पर किसी माध्यम से आए हैं, तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को कीजिए एक्टिवेट, ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो जाए और आपको नई वीडियो ढूंढनी ना पड़े। तो चलिए शुरू करते हैं और आगे भी इसी तरह से आपके बीच में मैं प्रीवियस एग्जाम पेपर लेके आऊँगा। ठीक है, चलिए, तो पहला प्रश्न जो है, मधुर मधुर मेरे दीपक जल में अलंकार है। मधुर मधुर मेरे दीपक जल में अलंकार है, यमक, श्लेष, उत्प्रेक्षा या पुनरुक्ति प्रकाश। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, पुनरुक्ति प्रकाश। अगला है, हम लोग भारतीय दूरदर्शन का धारावाहिक है एक, ठीक है, कि पटकथा का लेखन किसने किया, मतलब वो धारावाहिक जो लिखा गया है किसके द्वारा लिखा गया, मनोहर श्याम जोशी, ओम थानवी, रमेश चंद्र शाह या आनंद यादव। तो इसका सही आंसर है ए, मनोहर श्याम जोशी। अगला है, अवनी शब्द का विलोम है, रसातल, भूचाल, अंबर या पाताल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रसातल। अवनी शब्द का जो विलोम है वह है आपका अंबर। ठीक है, अगला है, संख्यैश्वर्य शब्द में कौन सी संधि है, व्यंजन, यण, अयादि या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका बी, यण संधि। ठीक है, तो यहाँ पर कई बार कंफ्यूजन होता है कि यहाँ पर संख्यैश्वर्य है, यानी कि यहाँ पर डबल आई की, मतलब जो आई की मात्रा है यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ पर जो डबल मात्रा है कई बार, अ, इसमें कंफ्यूजन होता है, लेकिन यहाँ पर जो है यण संधि ही इसमें सही है। ठीक है, अगला है, द्वितीय विश्व हिंदी सम्मेलन कब और कहाँ संपन्न हुआ। ठीक है, तो, अ, द्वितीय हिंदी सम्मेलन कब हुआ, 28-30 अगस्त 1976 हुआ था या 28-30 अगस्त 1970 हुआ था, 28-30 अगस्त 1975 हुआ था, 28-30 अगस्त 1978 हुआ था। ठीक है, तो ये जिल-, जगह भी दी है और डेट भी दी है। तो द्वितीय विश्व हिंदी सम्मेलन जो हुआ था वो हुआ था आपका 28 से 30 अगस्त सन 1976 मॉरिशस में। ठीक है, अगला है, बैंक में उपस्थित व्यक्तियों के पदानुसार नाम, उनकी राय का पूरा विवरण सहित कार्यसूची में रेखांकित कार्यों पर हुए विचार विमर्श का संक्षिप्त विवरण कहलाता है।
बैठक में उपस्थित व्यक्तियों के पदानुसार नाम, उनकी राय का पूरा विवरण सहित कार्यसूची में रेखांकित कार्यों पर हुए विचार विमर्श का संक्षिप्त विवरण कहलाता है। प्रेस विज्ञप्ति, परिपत्र, कार्यवृत्त या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका सही आंसर है कार्य का वृत्त। ठीक है, तो कार्यवृत्त होता है। ठीक है, अगला है कर्दम का पर्यायवाची शब्द है कीच, कोट, कंदर्प या कंगाल। तो कर्दम का जो पर्यायवाची शब्द है यह है कीच। अगला है अर्थ के आधार पर वाक्य भेद हैं सरल, विषम, विस्मयादिबोधक, संयुक्त या मिश्र। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका विस्मयादिबोधक। ठीक है, अगला है गरल, नौवा है गरल सुधा रिपु करही मिताई लोकोक्ति का अर्थ क्या है? गरल सुधा रिपु करही मिताई, दोष किसी का सजा किसी को, किसी भी अनुचित बात का समर्थन करना, दो विरोधी स्वभाव वालों का मिलन या संयोग से काम बनना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो विरोधी स्वभाव। गरल सुधा यानी कि एक में आपका गरल सुधा जो होता है आपका विष और अमृत का, इसका जो दिया है आपका अपोजिट दिया है, तो यहाँ पर भी क्या इसका अर्थ हो जाएगा दो विरोधी स्वभाव वालों का मिलन। हिंदी शब्द कोश में त्रो किस वर्ण के बाद आता है? तो के बाद, रो के बाद, हो के बाद या शौ के बाद। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ए। कभी भी जब ऐसा चार संयुक्त व्यंजन होते हैं हमारे, ठीक है, इन चार संयुक्त व्यंजन में जब कभी भी कोई बनता है, जैसे कि त्रो जो बनता है तो और रॉ से बनता है, ठीक है, इसके अलावा ठीक है तो त्रो बनता है, तो इसमें जब कभी भी मैंने आपको कई बार बताया है कि कभी भी अगर ऐसा होता है तो जो फर्स्ट वाला वर्ड होता है वही अक्षर जो बना होता है वो इसी के बाद आता है। तो त्रो हमेशा तो के बाद आएगा, श हमेशा कौ के बाद आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो भी हमारे संयुक्त व्यंजन होंगे तो पहला अक्षर के बाद ही उसका अक्षर आता है। अगला है किसी मुद्दे पर लेख लिखने में उस ताजी घटना का उल्लेख करना उस जिसके कारण वह मुद्दा चर्चा में आया हो वह क्या कहलाता है? पीत पत्रिका, पेज थ्री पत्रिका, आप एड या न्यूज़ पेग। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ग्यारह का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, न्यूज़ पेग। अगला है अब चला जाए यह वाक्य है कर्मवाच्य, भाववाच्य या कर्तवाच्य। तो अब चला जाए जिसमें चलने का भाव आ रहा है तो क्या हो जाएगा? भाववाच्य। अगला है औलाद किस भाषा का शब्द है? अरबी, तुर्की, हिंदी या पुर्तगाली। औलाद जो है यह अरबी भाषा का शब्द है। अगला है निम्न में से किस कवि को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला? सुमित्रानंदन पंत, माखनलाल चतुर्वेदी, महादेवी वर्मा या कुंवर नारायण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, माखनलाल चतुर्वेदी। तो माखनलाल चतुर्वेदी को अभी तक का ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला। कौन सी संज्ञा क्रिया पद के साथ शुद्ध है? पहेली का समाधान, मिलने की बेचैनी, धन्यवाद देना, जल की मात्रा। तो इसमें संज्ञा क्रिया पद के साथ शुद्ध है तो वह है जल की मात्रा।
अगला है, निम्नलिखित में से किस रचनाकार को महापंडित की उपाधि से विभूषित किया गया है? रागेव राघव, रामविलास शर्मा, रामचंद्र शुक्ल या राहुल सांकृत्यायन। तो सही आंसर हो जाएगा राहुल सांकृत्यायन को कहते हैं महापंडित। ठीक है, अगला हो जाएगा वह खंभा गिर जाएगा, इस पंक्ति में कौन सा विशेषण है? प्रत्येक बोधक विशेषण, निश्चय परिमाणवाचक विशेषण, निश्चयवाचक सर्वनामिक विशेषण या संबंधवाचक सर्वनामिक विशेषण। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? निश्चयवाचक सर्वनामिक विशेषण, क्योंकि वह कह रहा है वह खंभा गिर जाएगा, ठीक है, तो वह है तो निश्चयवाचक हुआ। हिंदी भक्ति साहित्य में अष्टछाप क्या है? आठ पुस्तकें, आठ कवि, आठ भक्तियां या आठ भजन। तो अष्टछाप क्या है? आठ प्रमुख कवि हैं, ठीक है। अगला है, ऐसा पद जो क्रिया या संज्ञा की विशेषता न बताकर एक वाक्य या पद का संबंध दूसरे वाक्य या पद से जोड़ता है वह कहलाता है संबंध बोधक, विस्मयादिबोधक, समुच्चय बोधक या क्रिया विशेषण। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा समुच्चय बोधक सी। इसका सही आंसर है सी। अगला है, अनेकार्थी शब्द उपसर्ग का संबंध है। अनेकार्थी शब्द जो होता है उपसर्ग, उसका संबंध क्या है? दशा से, संप्रदाय से, अवस्था से, दान से। ठीक है, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा उपसर्ग मतलब होता है दान। ठीक है, क्या होता है? दान। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है, कुमाऊं में चंद शासन का जन्मदाता था। ठीक है, तो ऑब्वियसली इसका आंसर डी राजा सोमचंद होगा। ठीक है, तो यहाँ पर थोहरचंद भी दिया है आप लोगों को। ठीक है, तो कई बार इसमें कन्फ्यूजन होता है, थोहरचंद नहीं है, सोमचंद इसका सही आंसर है। 700 ईस्वी में सोमचंद ने यहाँ पर चंद वंश की स्थापना की थी। अगला है, आधा राज्य अंग्रेजों के कब्जे में जाने के पश्चात गढ़वाल नरेश सुदर्शन शाह ने अपनी राजधानी श्रीनगर से हटाकर कहाँ स्थापित की थी? पौड़ी, चमोली, टिहरी या उत्तरकाशी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा टिहरी में। ठीक है, तो टिहरी ही इनके जो इनके जो अधिकार में टिहरी क्षेत्र आया। ठीक है, बाकी क्षेत्र अंग्रेजों ने अपने कब्जे में ले लिया था और श्रीनगर भी उन्होंने अपने कब्जे में ले लिया था। ठीक है ना, तो टिहरी इसका सही आंसर है। सन 1926 ईस्वी में कृपाराम मिश्र ने कोटद्वार से किस पत्रिका की शुरुआत की थी? मनदेश, देवदेश, गढ़देश या उत्तर उत्तर देश। तो ऑब्वियसली ऑप्शन से ही बड़ा आसान है, गढ़देश का किया था। अगला है, भगत जवाहर मल का नाम संबंधित है संथाल विद्रोह, कूका विद्रोह, नागा विद्रोह या रामोसी विद्रोह। तो भगत जवाहर मल जो थे इन्होंने पंजाब में कूका विद्रोह चलाया था। ठीक है, कूका आंदोलन। अगला है, उत्तराखंड में किस शासन को स्वर्ण युग के रूप में, किस शासन को स्वर्ण युग के युग, स्वर्ण युग के रूप में जाना जाता है?
कत्यूरी साम्राज्य, मगध साम्राज्य, कुड़िंद साम्राज्य, गोरखा साम्राज्य, ठीक है। तो उत्तराखंड की बात हो रही है तो ये और ये तो वैसे भी हट गए, ठीक है ना। तो मगध यहाँ का है नहीं, गोरखा यहाँ का है नहीं, तो ऑब्वियसली कौन सा आंसर सही हो जाएगा भाई? कत्यूरियों का ही स्वर्णकाल का शासन स्वर्णकाल कहलाता है यहाँ पर उत्तराखंड में, ठीक है ना। कुड़िंद तो बहुत ही कम है ही नहीं, बहुत कम रहे। उत्तराखंड का प्रथम पावर हाउस कौन सा है? ग्लोगी जल विद्युत प्लांट, डाक पत्थर जल विद्युत परियोजना, मनेरी भाली जल विद्युत परियोजना या धौली गंगा जल विद्युत परियोजना। तो ग्लोगी जल विद्युत परियोजना मसूरी में, ठीक है, भट्टा फॉल जो है वहाँ पर बनाया गया था, तो इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ग्लोगी जल विद्युत परियोजना। अगला है, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का नाम किस प्रसिद्ध व्यक्ति के नाम पर समर्पित किया गया है? राजा हरिश्चंद्र, सी राजगोपालाचार्य, राजा हरकिशन सिंह या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी राजगोपालाचार्य, जो हमारे कहते हैं प्रथम जो हमारे आज़ादी में रहे थे, ठीक है, वायसराय बने थे, तो सी राजगोपालाचार्य जो थे, ठीक है, तो उन्हीं के नाम से क्या है, राष्ट्रीय राजाजी राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया है, ठीक है। तो सी राजगोपालाचार्य जो प्रथम भारतीय गवर्नर रहे आज़ादी के ठीक है, आज़ादी हुई तो उसके बाद इन्हीं को बनाया गया था। तो आ, अगला है, अगला देखते हैं हम। अगला है यहाँ पर निम्नलिखित निम्न शब्दों को अर्थपूर्ण रूप से सुव्यवस्थित करने पर सही विकल्प होगा। तो उनको सुव्यवस्थित करना है आपको, ठीक है। जैसे परि परिवीक्षा, उसका साक्षात्कार यानी कि परीक्षा, साक्षात्कार, चयन, नियुक्ति, विज्ञापन और आवेदन, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है, विज्ञापन निकलता है, फिर लोग क्या करते हैं उसमें आवेदन करते हैं सेकंड नंबर पे, ठीक है। आवेदन के बाद क्या होता है, साक्षात्कार होता है, ठीक है। साक्षात्कार के बाद जो होगा आपका वो चयन होगा, चयन के बाद आपका नियुक्ति होगी, नियुक्ति के बाद परिवीक्षा की जाएगी, ठीक है। तो परिवीक्षा लास्ट में आएगी इसमें, तो उसका जो होगा सही आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। ये परीक्षा नहीं है, परिवीक्षा, सॉरी, ठीक है, परिवीक्षा है। अगला है आपका शाह पदवी प्रयोग करने वाला गढ़वाल का प्रथम राजा कौन था? तो शाह पदवी जो सबसे पहले प्रयोग की गई थी किसके द्वारा? बलभद्र, प्रद्युम्न, मानवेंद्र, इनमें से कौन नहीं? तो पहले थे बलभद्र शाह जिन्होंने शाह की पदवी लगाई थी, ठीक है, कहते हैं लोधियों द्वारा इनको दी गई थी। कीबोर्ड की फंक्शन की यानी कि फंक्शन कुंजियाँ कितनी होती हैं? तेरह, बारह, पंद्रह या सोलह। तो बारह होती हैं हमारी एफ कुंजियाँ, एफ इलेवन, एफ ट्वेल्व से ले एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक होती है ना, एफ ट्वेल्व तक होती है, यही होती है फंक्शन की, ठीक है। अगला है शारदा नदी का उद्गम यानी काली नदी का उद्गम है पिंडारी, कफनी, मिलम या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर उन्होंने दिया था मिलम हिमनद, ठीक है, काली नदी, शारदा नदी है। The story of Indian archaeology के लेखक हैं John Marshall, Dayaram Sahni, Rakhaldas Banerjee, M S N Roy. The story of Indian archaeological हैं द एस एन रॉय ने।
रम्मा, अब अगला है रम्माण के बारे में कौन सा कथन गलत है? तो रम्माण के बारे में कौन सा कथन गलत है? यह जनपद चमोली का एक लोक उत्सव है, इसमें मुखौटों के साथ नृत्य होता है, इसमें ढोल का प्रयोग वर्जित है और इसमें यूने-, इसको यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत घोषित किया गया है। तो कौन सा सही होगा? पहली बात तो देखो ये सही है, यह चमोली में होता है, इसमें मुखौटों के साथ नृत्य होता है, बिल्कुल अठारह अठारह मुखौटों के साथ इनका नृत्य होता है जितने भी हैं मतलब। इसके अलावा इसमें ढोल वर्जित है, ये गलत हो गया, वर्जित नहीं है। इसमें यूनेस्को द्वारा ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर जो इसका हो जाएगा वो ये हो जाएगा, ठीक है, कौन सा? सी वाला। तो इसमें ढोल वर्जित नहीं है, बिल्कुल किया जाता है ढोल का प्रयोग। निम्नलिखित में से कौन सा एम एस वर्ड के रूलर में नहीं होता है? Tab, stop box, left indent, right indent या सेंटर इंडेंट। तो इसमें कौन सा नहीं होता है? वो होता है सेंटर इंडेंट। चमोली जनपद का सृजन हुआ था 2 जनवरी 1965, 24 जनवरी 1960, 30 मई 1961 या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो सन के हिसाब से चलें तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। अगर आपको आगे का नहीं आता डेट तो सन तो ये दोनों गलत हैं। तो 1960 में हुआ था, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सन 1960, ठीक है। चलिए अगला, अगला है दिए गए ग्रिड में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर संख्या क्या आएगी, ठीक है। इसको आप आराम से निकालिए क्या आएगी इसमें जो यहाँ पर प्रश्नवाचक संख्या है, ठीक है। इसका उत्तर मैं यहाँ पर ठीक कर रहा हूँ, आप आराम से इसको निकालिए, ठीक है। चलिए अगला है प्रसिद्ध मंदिर हाट कालिका कहाँ स्थित है? बद्रीनाथ, केदारनाथ, जोशीमठ, गंगोली हाट। तो हाट कालिका कहाँ है भाई? ये तो आप जानते हो, गंगोली हाट। अगला है निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से एस एम पी एस का संपूर्ण नाम है, एस एम पी एस, ठीक है, एस एम पी एस होता है। कंप्यूटर की पावर सप्लाई को एस एम पी एस कहते हैं, ठीक है। Switch mode power supply, simple multiple power socket, serial में मेन पावर सिस्टम या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सबसे पहला है स्विच मोड पावर सप्लाई होता है, ठीक है। तो क्या होता है? Switch mode power supply. अगला है डॉक्टर दीवान सिंह भाकुनी संबंधित है कला से, साहित्य से, औषधि वैज्ञानिक या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये है औषधि वैज्ञानिक। अगला है आगरा शहर की स्थापना करने वाला कौन था? फिरोज शाह, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या सिकंदर लोदी। तो आगरा शहर की नींव डाली थी सिकंदर लोदी ने, ठीक है। किसने डाली थी? सिकंदर लोदी ने डाली थी। चलिए अगला देखते हैं, सुंदर डूँगा हिमानी की जनपद में है, बागेश्वर, टिहरी, उत्तरकाशी, देहरादून। तो सुंदर डूँगा जो है यह स्थित है बागेश्वर में, ठीक है। अगला है म्यांमार के प्रसिद्ध लोकप्रिय नेता आंग सान सू की राजनीतिक दल से संबंधित है। National Democracy for League, National League for Democracy, Communist Party या नेशनल लेबर पार्टी। तो यह जो है ये है आपकी नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी।
अगला है प्रसिद्ध साहित्यकार शैलेश मटियानी का जन्म उत्तराखंड के किस जनपद में हुआ? नैनीताल, पिथौरागढ़, चमोली, अल्मोड़ा। तो ये जो हैं अल्मोड़ा के हैं, ठीक है, कहाँ के हैं ये? अल्मोड़ा के हैं शैलेश मटियानी। अगला है इसरो के P S L V thirty eight द्वारा एक ही प्रशिक्षण में कितने उपग्रह प्रेषित किए गए थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, पूछा जाएगा आगे भी और वैसे भी ये बहुत चर्चा में रहा था उस समय। तो इसरो के जो P S L V thirty eight है कितने छोड़े थे? इकतीस, अड़तीस, एक सौ चार या एक सौ आठ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इकतीस छोड़े थे, ठीक है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा गढ़वाल में बावन गढ़ों में सम्मिलित नहीं है? बधाणगढ़, चांदपुरगढ़, देवलगढ़ या धुनीगढ़। तो ऑब्वियसली आप इसको आराम से समझ गए होंगे कि कौन सा इसका आंसर सही होगा। तो धुनीगढ़ नाम से कोई भी गढ़ नहीं था, बाकी देवलगढ़ तो था ही, चांदपुर गढ़ी भी है और बधाणगढ़ी भी था। इसमें आपको बताना है कौन सा आंसर सही होगा, ठीक है, कौन सा आंसर इसका सही होगा, ठीक है। तो आप इसको निकालिए आराम से, क्या आएगा इसके बाद। तो इसका आंसर मैं यहाँ पर टिक कर रहा हूँ, ठीक है, आंसर इसका टिक कर रहा हूँ जो इसका आंसर है, ठीक है, ये रहा सी। अगला है दिल्ली के मुगल राजकुमार सुलेमान सिक्कों को किस गढ़वाली राजा ने शरण दी? सुदर्शन, पृथ्वीपति, प्रद्युमन या कीर्ति। तो ऑब्वियसली सुदर्शन शाह से पहले तो सॉरी इसका जो आंसर है वह है पृथ्वीपति शाह है। पृथ्वीपति शाह जो था इन्होंने सुलेमान सिक्कों को क्या दी थी? शरण दी थी, ठीक है। अगला है जल्लीकट्टू किस राज्य का पारंपरिक खेल है? बहुत उस समय ये फेमस रहा था, अभी भी है। तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक। तो तमिलनाडु का था ये, जिसमें बैलों को क्या कहता है अपने वश में किया था, जैसे सांड होते हैं तो स्पेन में होता है बुल वाला, वैसे ही यहाँ पर भी इसका एक खेल होता है। अगला है निम्नलिखित में जो गलत युग में है उसको चयन करना है, व्यक्ति और उसका संबंध और उनसे व्यक्ति और उनका संबंध। चंद्रप्रभा अटवाल पर्वतारोही हैं, उन्मुक्त चंद क्रिकेट खेलते हैं, एकता बिष्ट क्रिकेट खेलती हैं या बछेंद्री पाल निशानेबाजी वाली हैं। तो ऑब्वियसली बहुत ही सरल हो गया है। तो बछेंद्री पाल जो है ये भी पर्वतारोहण है और ये निशानेबाजी नहीं करती हैं। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो डी वाला हो जाएगा, गलत युग में डी ही है इसमें। अगला है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के बारे में कहा गया है कि यह कथा यह तथा कथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना तो यह प्रथम ना ही राष्ट्रीय और तथा ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। ये उक्ति किसने कही है? एल ई आर ने, जॉन लॉरेंस ने, आर सी मजुमदार ने या एस एन सेन ने। तो ये किसने कहा? तो ये कहा था आर सी मजूमदार ने, ठीक है। अगला है श्रीनगर गढ़वाल में स्थित अजयपाल का राजभवन किस वर्ष भूकंप के कारण क्षतिग्रस्त हुआ था? 1805 में, 1808 में, 1803 में, 1815 में। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सन 1803 का जो भूकंप आया था उसी में ही इसका जो राजभवन था वो नष्ट हो गया। निम्नलिखित किस वर्ष में नैनीताल में भारी भूस्खलन हुआ? 1880, 1890, 1870 और 1875। तो इसका सही आंसर सन 1880 में हुआ था यहाँ पर भूस्खलन, ठीक है। पहला जो हुआ था वो सिक्सटी सेवन में हुआ था, ठीक है। हिल साइड सेफ्टी कमेटी बनाई गई थी फिर बाद में, ठीक है। तो दूसरा ये वाला था, तो उसमें ऑप्शन के हिसाब से ये सही है। अगला है भारत में national institute for transforming India यानी नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी?
एक जनवरी 2015, सात जनवरी 2015, सात फरवरी 2015, तेरह मार्च 2015 या अट्ठारह अप्रैल 2015 को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक जनवरी सन 2015 को जो योजना आयोग था उसका नाम बदल क्या कर दिया गया, नीति आयोग। अगला है कुमाऊं परिषद का गठन किस वर्ष किया गया? कुमाऊं परिषद 1900, 1903 या 1916 या 1905। तो कुमाऊं परिषद का पहला जो गठन हुआ था सबसे पहले 1916 में हुआ था। ठीक है, अगला है रमेश ने 21 अक्टूबर को पैदा हुआ, वो श्याम से 9 दिन छोटा है। इस वर्ष महात्मा गांधी का जन्मदिन मंगलवार को होगा। श्याम अपना जन्मदिन किस दिन मनाएगा? तो आप इसको आराम से करिए, बहुत अच्छा प्रश्न है, इसको सॉल्व कीजिए। मैं यहाँ पर इसको टिक कर देता हूँ और आंसर को, ठीक है, तो ये इसका आंसर है। अगला है केदार मंडल पर ललितादित्य के आक्रमण की जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? तो ललितादित्य मुक्तपीड़ा ने उत्तराखंड पर हमला किया था, उसको अपने अधीन में किया था, और यह जानकारी हमें किससे मिलती है? राजतरंगिणी से या हर्षचरित से, सभासार से? तो सही इसका आंसर है ए, राजतरंगिणी। राजतरंगिणी से हमें पता लगता है कि ललितादित्य मुक्तपीड़ा ने उत्तराखंड में हमला किया था, उससे अपने अधिकार में लिया था। भारत में सेज यानी कि एस ई जेड सेज नीति का निर्धारण किस देश के अनुभव पर लागू हुआ? यानी कि भारत में सेज की जो अवधारणा है वो कहाँ से ली गई? जापान, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका या जर्मनी? तो सेज की अवधारणा जो हमने ली है वो ली है चाइना से, ठीक है, चीन से ली गई है। किस वर्ष वन अनुसंधान संस्थान देहरादून ने अपने स्थापना के 100 वर्ष पूरे किए? 2007, 2006, 2016, 2014 में। तो इसने कब किए थे? 2006 में। तो 2006 में इन्होंने क्या किया, अपने देहरादून ने अपनी अनुसंधान संस्थान जो देहरादून है वन अनुसंधान संस्थान, उसने अपने 100 वर्ष पूरे किए थे। जाह्नवी नदी निम्न में से कौन सी एक मुख्य नदी से संबंधित है? जाह्नवी, काली नदी, रामगंगा, अलकनंदा, भागीरथी। तो जाह्नवी नदी जो है यह भागीरथी की सहायक नदी है। किस प्रकार की मुहरें सिंधु घाटी सभ्यता और मेसोपोटामिया के मजबूत रिश्तों को बताती है? बेलनाकार, आयताकार, त्रिकोणाकार या गोलाकार। तो ऐसी जो एक मोहर है जो हमको मिली है यहाँ पर, ठीक है, लोथल में मिली है और जगह मिली है, वह है बेलनाकार मोहर। तो बेलनाकार एक मोहर है जो हमको सिंधु घाटी सभ्यता से मिली है और इस मोहर में जो है एक कुबड़ वाला, मतलब इसमें एक सींग वाला जो बैल है वो बना हुआ है और यह बैल जो है वो हड़प्पा सभ्यता संबंधित है। मोहर मेसोपोटामिया की है, इसलिए इसमें कहा गया है कि मेसोपोटामिया और सिंधु घाटी सभ्यता के मजबूत रिश्तों को दर्शाती है यह मुहर। अगला है मार्च 2016 को अंतर्राष्ट्रीय पैराग्लाइडिंग प्रतियोगिता का आयोजन निम्न में से किस स्थान पर हुआ? तो ये करंट अफेयर है उस समय की। तो आ, मार्च 2016 को जो पैराग्लाइडिंग हुई थी, आपको पता होना चाहिए, वैसे लोकल क्वेश्चन है, ठीक है। तो कहाँ हुई थी? पिथौरागढ़ में की गई थी, ठीक है, पिथौरागढ़ में यह पैराग्लाइडिंग हुई थी। अटल पेंशन योजना में सम्मिलित होने की अधिकतम आयु क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तीस वर्ष, चालीस वर्ष, पैंतालीस वर्ष या पचास वर्ष। तो अटल पेंशन योजना में सम्मिलित होने के लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए आपकी चालीस वर्ष, ठीक है। सम्मिलित होने के लिए जो आयु होनी चाहिए वो चालीस वर्ष होनी चाहिए अधिकतम, ठीक है। काशीपुर में बाला सुंदरी देवी के मंदिर पर कौन सा मेला लगता है? रामनवमी, गौचर, चैती या कुंभ का मेला। तो ऑब्वियसली वहाँ पर कौन सा लगेगा? चैती का मेला लगता है। कहाँ? बाला सुंदरी मंदिर रुद्रपुर में, काशीपुर में, सॉरी। उनतालीस छात्रों के भार का औसत चालीस है। यदि उसके अध्यापक के भार को भी सम्मिलित कर दिया जाए तो औसत भार 800 ग्राम में वृद्धि हो जाती है। अध्यापक का भार कितना होगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें इन दोनों गुणा करके पहले इनका टोटल निकालो, फिर इसमें एक बढ़ाओ यहाँ पर, ठीक है, और उसके साथ औसत भार में जितनी कमी रही वो बढ़ाइए, उसको गुणा कीजिए, माइनस कीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा। तो इसका सही आंसर मैं यहाँ पर टिक कर रहा हूँ, आप इसको आराम से निकालिए, ठीक है, ये है इसका सही आंसर। अगला है, किस ग्रंथ में गढ़वाल नरेश श्याम शाह को मुगल बादशाह द्वारा एक घोड़ा व हाथी प्रदान करने का उल्लेख मिलता है? तुजुक बाबरी, तुजुक जहांगीरी, आईने अकबरी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो है वो है आपका बी, तुजुक जहांगीरी में। तो तुजुक जहांगीरी में पता लगता है, ठीक है। चलिए अगला है भारत, अगला है भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम पारित हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ पचास या उन्नीस सौ छप्पन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सर 1948 में। अगला है अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित खिलाड़ी हरिदत्त कापड़ी किस खेल से संबंधित है? फुटबॉल, मुक्केबाजी, बास्केटबॉल या वॉलीबॉल। तो जो अर्जुन पुरस्कार सम्मानित है हरिदत्त कापड़ी, ये खेलते हैं बास्केटबॉल, ठीक है। तो क्या खेलते हैं? बास्केटबॉल। अगला है गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम, घटोत्कच, श्रीगुप्त या कुमारगुप्त। तो चंद्रगुप्त गुप्त वंश का प्रथम संस्थापक जो था वो था श्रीगुप्त। कौन था? श्रीगुप्त। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? जल विद्युत परियोजना है और जनपद है, ठीक है। लोहारी नागपाला परियोजना उत्तरकाशी में है, विष्णु प्रयोगा विष्णु प्रयाग परियोजना रुद्रप्रयाग में है, मनेरी भाली परियोजना उत्तरकाशी में है या सप्तेश्वर परियोजना पिथौरागढ़ में है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा, जो इसमें गलत है, वो बिल्कुल विष्णु प्रयाग। देखो विष्णु प्रयाग जो है वो चमोली में है, पहली बात तो ये है। तो विष्णु प्रयाग चमोली है तो रुद्रप्रयाग में यहाँ पर क्या कर रहा है, ठीक है, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। तो इसका आंसर जो पूछ रहा है कौन नहीं है, यही है, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व के संबंध में उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? छब्बीसवां, सत्ताईसवां, अट्ठाईसवां, उनतीसवां। तो कौन सा ऐसा स्थान है, ठीक है। तो छब्बीसवां स्थान है जनसंख्या घनत्व के मामले में उत्तराखंड का देश में। गढ़वाल का बारदोली कहा जाता है किसे? डाडा मंडी, गुजड़ू, सियासैन या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा गुजड़ू। गुजड़ू जो है उसको कहते हैं गढ़वाल का बारदोली, कुमाऊं का सल्ट। सौजन्या नौ दिन पहले फिल्म देखने गई, वह केवल बृहस्पतिवार को ही फिल्म देखने जाती है। तो आज सप्ताह का कौन सा दिन है? नौ दिन पहले बृहस्पतिवार था यार, तो गिन के आराम से इसको कर सकते हो आप कौन सा वार आज होगा। बुधवार, मंगलवार, बृहस्पतिवार, शनिवार, ठीक है। तो कौन सा होगा भाई? तो ये होगा आपका शनिवार। अगला है, भोटिया जनजाति के लोकगीत हैं तुमेरा बाजू तिमली, उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी है, बिल्कुल सही है इसका। अगला है भारत भारत में राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना हुई थी 1950 ईस्वी में, उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ इक्यावन में। तो राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना बहुत ही बार पूछा गया है, अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में हुई थी। अगला है नुंगटंग देवी की पूजा की जाती है रंग समुदाय द्वारा, थारू समुदाय द्वारा, बोक्सा समुदाय द्वारा, वन रावत द्वारा। तो रंग टुंग जो आ, होती है ये करते हैं रंग समुदाय, दारमा घाटी वाले हैं, ठीक है। अगला है जुआरी नाम है, जुआरी एक फसल, एक नदी, एक नहर, एक झील। तो जुआरी एक नदी है भाई, गोवा में बहती है जुआरी नदी, ठीक है। अगला है व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ करने हेतु उत्तराखंड में प्रथम बैठक बुलाई गई थी डाडा मंडी में, गुजड़ू में, जहरी खाल में, खैरा सैरा खैरा सैण में, ठीक है। तो व्यक्तिगत सत्याग्रह जब शुरू हुआ था तो सबसे पहले डाडा मंडी में उसको बैठाया गया था, डाडा मंडी में, ठीक है। तो पहली बैठक वहाँ होती। भारत की केंद्रीय मंत्रिपरिषद कितने किसके प्रति उत्तरदायी है? राष्ट्रपति, संसद, लोकसभा या राज्यसभा, ठीक है। तो ऑब्वियसली यह संसद के प्रति उत्तरदायी होती है। भारत की केंद्रीय मंत्रिपरिषद हमेशा संसद के प्रति उत्तरदायी होती है। Descriptive list of martial arts of Almora पुस्तक के लेखक हैं बद्रीदत्त पांडे, गोविंद बल्लभ पंत, हरगोविंद पंत, गंगादत्त उप्रेती। तो इसका सही आंसर है डी, गंगादत्त उप्रेती। तो इन्होंने एक पुस्तक लिखी है। अगला है यदि एफ ई ई डी का कोड 47 और टी आर ई का कोड 91 तो एम ई टी का कोड क्या होगा? बहुत आसान है, आराम से कीजिए। मैं इसका उत्तर यहाँ पर लगा देता हूँ टिक, कौन सा इसका उत्तर होगा, ठीक है। तो इसका उत्तर मैंने टिक लगा दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 1935 ईस्वी से इस पत्र का प्रकाशन अल्मोड़ा से किया जा रहा है और यह अखबार कौन सा है? तो ऑब्वियसली यह समता अखबार है, ठीक है। शक्ति है नहीं, शक्ति का प्रकाशन 1918 में हुआ। स्वाधीन प्रजा है नहीं, अलगोड़ा सॉरी अल्मोड़ा अखबार 1971 में बना, ठीक है, और समता 1935 में छपा था। अगला है भारतीय संविधान के संकटकालीन व्यवस्थाएं ली गई हैं जर्मनी के बीमर संविधान से 1935 में छपा था जो, भारतीय शासन अधिनियम 1935 के संविधान से, सोवियत संघ के संविधान से, संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। तो इसका सही आंसर है बीमर से, ठीक है। जर्मनी के बीमर से हमने क्या ली है? संकटकालीन आपातकालीन व्यवस्थाएं ली हैं। अगला है श्यामाताल कहाँ स्थित है? नैनीताल, उत्तरकाशी, चंपावत, टिहरी। तो श्यामाताल तो चंपावत में है भाई, कहाँ है? चंपावत में है। अगला है हि, हिमालय का वह कौन सा भाग है जो करेवा के लिए प्रसिद्ध है? कुमायूं हिमालय, कश्मीर हिमालय, नेपाल हिमालय, असम हिमालय, ठीक है। ऑब्वियसली करेवा जो मिलता है वो कश्मीर हिमालय में ज़्यादा पाया जाता है। करेवा एक हिमनद आपने पढ़ा होगा, हिमानी जो होती है उसके ऊपर बर्फ़ होती है, बर्फ़ के नीचे कीचड़ जमा हो जाता है, तो जो हिमालय पीछे को हट जाती है तो कीचड़ यहाँ पर रह जाता है, जिसको हम करेवा कहते हैं। और यहाँ पर करेवा जो होता है सबसे ज़्यादा सैफरॉन यानी कि केसर की खेती इसी करेवा में की जाती है, इसीलिए वहाँ पर करेवा पर सबसे ज़्यादा खेती होती है। और अभी नंबर वन खेती जो है सेफ्रॉन की, यानी कि केसर की सबसे ज़्यादा जो खेती होती है वो जम्मू कश्मीर में ही होती है। अगला है लिंगानुपात की दृष्टि से उत्तराखंड भारत में किस स्थान पर है? तेरहवें, सत्रहवें, पच्चीसवें, बीसवें। तो लिंगानुपात के आधार पर जो है तेरहवें स्थान पर। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो इससे पहले पूछा गया था जनघनत्व और एक ये पक्का आगे आने वाले हैं हंड्रेड परसेंट। आगे है धुआंधार जलप्रपात स्थित है तापी, गोदावरी, कृष्णा या नर्मदा। तो धुआंधार जो है आपका वह स्थित है नर्मदा नदी पर एमपी में, ठीक है ना। चलिए आगे है राज्य निर्वाचन आयोग का गठन भारत के संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा किया जाता है? राज्य निर्वाचन आयोग की बात हो रही है तो यह है two forty three J, two forty three K, two forty three L या एम, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो है वह है बी, दो सौ तैंतालीस के है। और यह आपका जो दो सौ तैंतालीस के है ये आपका पंचायती राज अधिनियम के अंदर दिया गया है, ठीक है। मोहन उप्रेती क्या है भाई? प्रख्यात पत्रकार, प्रख्यात साहित्य, सुप्रसिद्ध रंगकर्मी और निर्देशक या प्रख्यात खिलाड़ी। तो मोहन उप्रेती बहुत फेमस नाम है, रंगकर्मी और निर्देशक हैं। अगला है आप सीधे चल रहे हैं और फिर बाईं ओर मुड़े, यदि उस समय अस्त होता सूर्य आपके दाईं ओर हो तो प्रारंभ में आप किस दिशा के चल रहे थे? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, आगे आने की संभावना है, आप इसका उत्तर आराम से कीजिए, मैं इसमें टिक कर देता हूँ, ठीक है। अपने मन से करेंगे तभी आएगा। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान निम्नलिखित में से किसने किसने इस बात पर जोर दिया था कि ग्राम पंचायतों को मजबूत बनाने के लिए आर्थिक और राजनीतिक शक्ति विकेंद्रीकरण होना चाहिए? लाला लाजपत राय, पंडित जवाहरलाल नेहरू, बाल गंगाधर तिलक या महात्मा गांधी। तो ऑब्वियसली इसका आंसर जो होगा गांधी जी होंगे। जो गांधी जी क्या थे, ग्रामीण लोगों को सशक्त करना चाहते थे, ठीक है। अगला है, अगला जो प्रश्न है वो देखते हैं। भारतीय संविधान में पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित अनुसूची है नौवीं, दसवीं, आठवीं, ग्यारहवीं। पंचायती राज व्यवस्था से कौन सी होगी भाई? ग्यारहवीं हो जाएगी पंचायती राज से, ठीक है। पंचायती राज से क्या हो जाएंगी? ग्यारहवीं हो जाएगी, ठीक है ना। चलिए अगला है गढ़वाल एशियंट एंड मॉडर्न पुस्तक के लेखक कौन है? हरिकृष्ण रतूड़ी, वॉल्टन, बी डी पांडे या पातीराम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पातीराम। अगला है उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों को क्या कहते हैं? स्टेपीज, प्रेरी, सवाना, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उष्णकटिबंधीय जो घास के मैदान होते हैं ये कहलाते हैं आपके सवाना, ठीक है। और सवाना घास के मैदान होते हैं बहुत बड़े क्षेत्र में फैले हुए, हमेशा हरे भरे रहते हैं, ठीक है। इनके अलग अलग नाम हैं, हाँ, उत्तरी अमेरिका में लानोज कहते हैं इनको, ठीक है। कंपास भी कहते हैं अमेजन नदी के पास, ठीक है। दक्षिण भाग में जो ब्राज़ील है उसमें कटिंगा कह देते हैं, ठीक है। ऐसी दक्षिण पूर्वी भाग में इसको आपका वेल्ड होता है, डाउन होता है, स्टेपेज होते हैं, सब आपके उष्णकटिबंधीय घास के मैदान हैं जो फैले हैं आपके सबसे ज़्यादा क्षेत्र में, कर्क से मकर के बीच, ठीक है। गर्म घास के मैदान होते हैं, उष्णकटिबंधीय होते हैं, ठीक है, सवाना कहलाते हैं। बहुत ही बार पूछा जाता है। अब बताइए आप कि दिए गए चित्र में कितने वर्ग हैं? तो दिए गए चित्र में कितने वर्ग हैं ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए, तो दिए गए चित्र में कितने वर्ग हैं, ठीक है, बारह, तेरह या दस।
तो कितने वर्ग हैं इसमें? तो ये हैं बारह वर्ग। अगला है, निम्न में से छत्रक शिला पाई जाती है नदी घाटी में, मरुस्थल में, हिमालय क्षेत्र में, काष्ठ प्रदेश में। छत्रक शिला मशरूम रॉक, ठीक है, तो मशरूम रॉक जो पाई जाती है आपकी मरुस्थल में, मैदानों में, ये हवा द्वारा काटे गए पत्थरों की बनती है, ठीक है, मशरूम रॉक छत्रक शिला बोलते हैं। उत्तराखंड में सिंचाई अनुसंधान संस्थान कहाँ है? सिंचाई हरिद्वार, काशीपुर, देहरादून, रुड़की। तो सिंचाई तो ऑब्वियसली कहाँ है? रुड़की में है, ठीक है, कहाँ है इसका? रुड़की। अगला है, किसी वस्तु को पचहत्तर रुपये में क्रय विक्रय करने पर एक आदमी को चार परसेंट की हानि होती है, उस वस्तु को वह कितने में बेचेगा कि उसे उस बीस परसेंट का लाभ हो। बहुत आसान है, आप इसको करिए, ठीक है। तो पचहत्तर का विक्रय मूल्य है, चार परसेंट की हानि हो रही है उसको, चार परसेंट और उसके बाद एक सौ बीस का परसेंट उसको करना है, ठीक है। तो इसका सही आंसर मैं लगा रहा हूँ यहाँ पर, आप आराम से इसको सॉल्व कीजिए, ठीक है। चलिए अगला है, प्रसिद्ध गर्जिया देवी मंदिर किस नदी के किनारे है? नयार नदी, पश्चिमी कोसी नदी, टोंस नदी या पिंडा नदी। तो यह जो स्थित है कोसी नदी पर है, गर्जिया रामनगर नैनीताल में। अश्व अक्षांश किसे कहते हैं? भूमध्य रेखी निम्न दाब की पेटी, उपध्रुवी निम्न दाब की पेटी, उपोष्ण उच्च दाब की पेटी या ध्रुवीय उच्च दाब की पेटी। तो जो अश्व अक्षांश होता है, हॉर्स लैटिट्यूड जिनको हम कहते हैं, ठीक है, तो ये होते हैं आपके उपोष्ण उच्च दाब की पेटियां होती हैं। लगभग 30 से 35 के बीच में जो क्षेत्र होता है उसको हम क्या बोलते हैं? अश्व अक्षांश, 30 से 35 डिग्री के बीच में। ग्राम पंचायत सदस्यों की योग्यता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ग्राम पंचायत के जो सदस्यों की योग्यता होती है वह दिया गया है दो सौ तैंतालीस एफ में, ठीक है। ये आपका जो है दो सौ तैंतालीस एफ, ठीक है। तो ग्राम पंचायत सदस्यों की योग्यता यानी कि अयोग्यता के बारे में उसमें बताया गया है। तो क्या आदमी अयोग्य हो सकता है, किस प्रकार से अयोग्य हो सकता है। तो यह था वीडियो VPDO 2018 का पेपर, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे जल्दी मुलाकात होगी कुछ नए इसी प्रकार के प्रीवियस पेपर सीरीज के साथ। तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हाँ, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।